हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में railway group D भर्ती के बारे में बात करने वाले आप सभी को सभी जोन का Zone wise competition दिखाने वाले हैं कि किस जोन में कितने में से कितने कैंडिडेट का सिलेक्शन फिजिकल के लिए होने वाला है। लोगों को सभी जोन के बारे में बताने वाले हैं कि किस जोन में कितने फॉर्म भरे गए हैं, किस जोन में कितना पोस्ट है, कंपटीशन क्या है। साथ ही railway group D की 2018 की भर्ती और 2019 की भर्ती में थोड़ा बहुत अंतर भी देखने वाले हैं कि दोनों भर्ती में कितना अंतर है, सारी जानकारी इस वीडियो में देने वाले हैं, इसलिए आप लोग वीडियो को पूरा अवश्य देखिएगा। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। इस वीडियो में आप लोगों को सभी जोन का जोन वाइज फिजिकल के लिए कंपटीशन दिखाने वाले हैं कि फिजिकल के लिए जोन वाइज कितने में से कितने कैंडिडेट का सिलेक्शन होने वाला है। अगर बात करें फिजिकल के लिए कंपटीशन क्यों दिखाने वाले हैं, अगर आप लोगों का सिलेक्शन फिजिकल के लिए हो जाता है और आप लोग फिजिकल पास कर जाते हैं तो आप लोगों का फाइनल सिलेक्शन होने का चांस बना रहेगा, क्योंकि railway group D का जो 2018 में बासठ हज़ार नौ सौ सात पोस्ट पर भर्ती आई थी, अभी तक ये सभी पोस्ट पूरी तरीके से नहीं भरे गए हैं। लगातार Cut Off कम करके नया पैनल बनाया जा रहा है और कैंडिडेट को डीवी के लिए बुलाया जा रहा है। इसलिए अगर आप लोगों का सिलेक्शन फिजिकल के लिए हो जाता है और आप लोग फिजिकल पास कर जाते हैं तो आप लोगों का फाइनल सिलेक्शन होने का चांस बना रहेगा। इसलिए सभी जोन का जोन वाइज फिजिकल के लिए कंपटीशन देखने वाले हैं कि फिजिकल के लिए जोन वाइज कितने में से कितने कैंडिडेट का सिलेक्शन होने वाला है। उससे पहले railway group D की 2018 की भर्ती और 2019 की भर्ती यानी कि इस बार की भर्ती में कुछ अंतर आप लोग देख सकते हैं कि 2019 में टोटल पोस्ट की संख्या आप सभी को पता है कि एक लाख तीन हज़ार सात सौ उनचालीस है। वहीं फॉर्म आप लोग देख सकते हैं कि टोटल फॉर्म एक सौ पंद्रह लाख यानी कि एक करोड़ पंद्रह लाख फॉर्म भरे गए हैं। तो फॉर्म तो एक करोड़ पंद्रह लाख भरे गए हैं, लेकिन एग्जाम जो देने वाले हैं वे लगभग पचास प्रतिशत के आसपास कैंडिडेट ही एग्जाम देने वाले हैं, क्योंकि आप सभी ने ntpc में देखा कि ntpc में मात्र चौवन प्रतिशत कैंडिडेट ने ही एग्जाम दिया है। तो group D में लगभग पचास प्रतिशत के आसपास कैंडिडेट ही एग्जाम देने वाले। वैसे भी railway group D की जो 2018 में भर्ती आई थी उसमें लगभग बासठ प्रतिशत के आसपास कैंडिडेट ने ही एग्जाम दिया था, जबकि 2018 में कुछ महीने के बाद ही एग्जाम ले लिया गया था, लेकिन इस बार तीन साल के बाद एग्जाम लिया जा रहा है, इसलिए इस बार अटेंडेंस लगभग पचास प्रतिशत के आसपास ही रहने वाला है। और आप सभी को पता है कि फिजिकल के लिए वैकेंसी के तीन गुना कैंडिडेट का सिलेक्शन होने वाला है और लगभग पचास प्रतिशत के आसपास कैंडिडेट एग्जाम देने वाले हैं। तो फिजिकल के लिए ओवरऑल competition देखें तो ओवरऑल इस बार 18 का रहने वाला, यानी कि 18 में से एक कैंडिडेट का सिलेक्शन इस बार फिजिकल के लिए होने वाला है। वहीं railway group D की 2018 की भर्ती की बात करें तो 2018 में टोटल पोस्ट की संख्या बासठ हज़ार नौ सात थी। वहीं टोटल फॉर्म की बात करें तो एक करोड़ नवासी लाख फॉर्म भरे गए थे। वहीं एक करोड़ सत्रह लाख कैंडिडेट ने एग्जाम दिया था। अगर कंपटीशन देखें तो पिछले बार फिजिकल के लिए कंपटीशन बासठ का था, यानी कि बासठ में से एक कैंडिडेट का सिलेक्शन पिछले बार फिजिकल के लिए हुआ था, जबकि इस बार आप सभी कंपटीशन देख सकते हैं कि मात्र 18 का, यानी कि 18 में से एक कैंडिडेट का सिलेक्शन इस बार फिजिकल के लिए होने वाला है। तो आप सभी दोनों भर्ती में अंतर देख सकते हैं कि दोनों भर्ती में कितना अंतर है। पिछले बार एक करोड़ सत्रह लाख कैंडिडेट ने एग्जाम दिया था, जबकि इस बार टोटल फॉर्म की संख्या ही एक करोड़ पंद्रह लाख है। और पोस्ट भी देख सकते हैं कि पिछले बार के मुकाबले लगभग चालीस हजार अधिक पोस्ट है। तो आप सभी समझ सकते हैं कि इस बार किसी भी जोन का Cut Off पिछले बार के मुकाबले अधिक नहीं जाएगा। पिछले बार के मुकाबले सभी जोन का Cut Off इस बार कम ही रहने वाला है। पिछले बार फिजिकल के लिए Zone wise Cut Off कितना गया था, इस पर मैंने पहले ही वीडियो बना दिया। अगर आप लोगों ने अभी तक वीडियो नहीं देखा तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिया है, वहाँ से डायरेक्ट आप इस वीडियो को देख सकते हैं। साथ ही इससे आप लोगों को अंदाज़ा लग जाएगा कि इस बार आप लोगों के जोन का Cut Off कितना जा सकता है। तो अब चलिए जोन वाइज देखते हैं कि जोन वाइज टोटल कितने फॉर्म भरे गए हैं, टोटल पोस्ट कितने हैं, फिजिकल के लिए कंपटीशन कितना है। तो सबसे पहले मैं आप सभी को बता दूं कि सभी जोन का जो फिजिकल के लिए कंपटीशन निकाला गया है वो अटेंडेंस पचास प्रतिशत मानकर ही निकाला गया है। तो सबसे पहले आप सभी बिलासपुर जोन का देख सकते हैं कि बिलासपुर जोन में टोटल 2.22 लाख फॉर्म भरे गए हैं। अगर टोटल पोस्ट की बात करें तो सोलह सौ चौंसठ पोस्ट है। अगर फिजिकल के लिए कंपटीशन देखें तो 22 का है, यानी कि 22 में से एक कैंडिडेट का सिलेक्शन फिजिकल के लिए होने वाला। उसके बाद भुवनेश्वर जोन की बात करें तो भुवनेश्वर जोन में टोटल दो लाख पचासी हज़ार फॉर्म भरे गए हैं। टोटल पोस्ट की बात करें तो पच्चीस सौ पचपन पोस्ट है। अगर फिजिकल के लिए कंपटीशन देखें तो 18 का है, यानी कि 18 में से एक कैंडिडेट का सिलेक्शन फिजिकल के लिए होने वाला है। उसके बाद गुवाहाटी जोन की बात करें तो गुवाहाटी जोन में टोटल फॉर्म दो लाख बिरानवे हज़ार भरे गए हैं। अगर टोटल पोस्ट की बात करें तो अट्ठाईस सौ चौरानवे पोस्ट है। अगर कंपटीशन देखें तो फिजिकल के लिए सोलह का कंपटीशन है, यानी कि सोलह में से एक कैंडिडेट का सिलेक्शन फिजिकल के लिए होने वाला है। उसके बाद हाजीपुर जोन की बात करें तो हाजीपुर जोन में टोटल पाँच लाख दस हज़ार फॉर्म भरे गए हैं। टोटल पोस्ट की बात करें तो पैंतीस सौ तिरसठ पोस्ट है। अगर कंपटीशन देखें तो तेईस का, यानी कि तेईस में से एक कैंडिडेट का फाइनल सिलेक्शन होने वाला है। अब गोरखपुर जोन की बात करें तो गोरखपुर जोन में टोटल पाँच लाख चौवन हज़ार फॉर्म भरे गए हैं। टोटल पोस्ट चार हज़ार दो है। अगर कंपटीशन देखें तो तेईस का, यानी कि तेईस में से एक कैंडिडेट का सिलेक्शन फिजिकल के लिए होने वाला है। जबलपुर जोन की बात करें तो जबलपुर जोन में टोटल चार लाख इकहत्तर हज़ार फॉर्म भरे गए हैं। टोटल पोस्ट चार हज़ार उन्नीस। अगर कंपटीशन देखें तो उन्नीस का, यानी कि उन्नीस में से एक कैंडिडेट का सिलेक्शन फिजिकल के लिए होने वाला है। अगर रांची जोन की बात करें, जो कि इस बार एससीआर कोलकाता जोन के नाम से है, रांची जोन में टोटल चार लाख इकतालीस हज़ार फॉर्म भरे हैं, टोटल पोस्ट उनचास सौ चौदह है। उसके बाद कंपटीशन देखें तो फिजिकल के लिए पंद्रह का है, यानी कि पंद्रह में से एक कैंडिडेट का सिलेक्शन फिजिकल के लिए होगा। इलाहाबाद जोन की बात करें तो इलाहाबाद जोन में टोटल आठ लाख दस हज़ार फॉर्म भरे गए हैं, टोटल पोस्ट चार हज़ार सात सौ तीस है। अगर कंपटीशन देखें तो अट्ठाईस का, यानी कि अट्ठाईस में से एक कैंडिडेट का सिलेक्शन फिजिकल के लिए होने वाला है। जयपुर जोन की बात करें तो टोटल आठ लाख तीन हज़ार फॉर्म भरे गए। टोटल पोस्ट की संख्या की बात करें तो बावन सौ उनचास पोस्ट है। अगर कंपटीशन देखें तो पच्चीस का है, यानी कि पच्चीस में से एक कैंडिडेट का सिलेक्शन फिजिकल के लिए होने वाला है। उसके बाद हुबली जोन की बात करें तो हुबली जोन में टोटल पाँच लाख संतानवे हज़ार फॉर्म भरे गए हैं। अगर टोटल पोस्ट की बात करें तो इकहत्तर सौ सड़सठ पोस्ट है। अगर कंपटीशन देखें तो चौदह का, यानी कि चौदह में से एक कैंडिडेट का सिलेक्शन फिजिकल के लिए होने वाला। सिकंदराबाद जोन की बात करें तो सिकंदराबाद जोन में टोटल आठ लाख आठ हज़ार फॉर्म भर गए हैं। टोटल पोस्ट तिरानवे सौ अट्ठाईस है। अगर कंपटीशन देखें तो चौदह का, यानी कि चौदह में से एक कैंडिडेट का सिलेक्शन फिजिकल के लिए होने वाला। मुंबई जोन की बात करें तो मुंबई जोन में टोटल आठ लाख दस हज़ार फॉर्म भर गए। टोटल पोस्ट की संख्या की बात करें तो तिरानवे सौ पैंतालीस पोस्ट है। अगर कंपटीशन देखें तो यहाँ भी चौदह का, यानी कि चौदह में से एक कैंडिडेट का सिलेक्शन फिजिकल के लिए होने वाला है। उसके बाद चेन्नई जोन की बात करें तो चेन्नई जोन में टोटल सात लाख संतानवे हज़ार फॉर्म भर गए। टोटल पोस्ट पंचानवे सौ उन्यासी। अगर कंपटीशन देखें तो चौदह का, यानी कि चौदह में से एक कैंडिडेट का सिलेक्शन फिजिकल के लिए होने वाला है। उसके बाद अहमदाबाद जोन, जो कि इस बार वेस्टर्न रेलवे मुंबई जोन के नाम से है। अगर अहमदाबाद जोन की बात करें तो अहमदाबाद जोन में टोटल आठ लाख इकहत्तर हज़ार फॉर्म भर गए हैं। टोटल पोस्ट की बात करें तो दस हज़ार सात सौ चौंतीस पोस्ट है। अगर कंपटीशन देखें तो मात्र तेरह का, यानी कि तेरह में से एक कैंडिडेट का फाइनल सिलेक्शन फिजिकल के लिए होने वाला है। उसके बाद कोलकाता जोन की बात करें तो कोलकाता जोन में टोटल दस लाख सत्ताईस हज़ार फॉर्म भरे गए। टोटल पोस्ट की बात करें तो दस हज़ार आठ सौ तिहत्तर पोस्ट। अगर कंपटीशन देखें तो सोलह का, यानी कि सोलह में से एक कैंडिडेट का सिलेक्शन फिजिकल के लिए होने वाला है। उसके बाद दिल्ली जोन की बात करें तो दिल्ली जोन में टोटल बाईस लाख छत्तीस हज़ार फॉर्म भरे गए हैं। अगर पोस्ट की बात करें तो तेरह हज़ार एक सौ तिरपन पोस्ट है। अगर कंपटीशन देखें तो फिजिकल के लिए अट्ठाईस का है, यानी कि अट्ठाईस में से एक कैंडिडेट का सिलेक्शन फिजिकल के लिए होने वाला है। वहीं टोटल फॉर्म आप सभी देख सकते हैं कि टोटल एक करोड़ पंद्रह लाख फॉर्म भरे गए हैं। तो आप लोगों ने सभी जोन का जोन वाइज कंपटीशन देखा कि जोन वाइज फिजिकल के लिए कितना कंपटीशन है, यानी कि कितने में से कितने कैंडिडेट का सिलेक्शन फिजिकल के लिए होने वाला है। तो जिस भी जोन का कंपटीशन 20 से कम है वो आप लोगों को Cut Off और जोन के मुकाबले कम ही देखने को मिलेगा। हालांकि सभी जोन का Cut Off पिछले भर्ती के मुकाबले यानी कि 2018 के मुकाबले कम ही रहने वाला है। तो 20 से कम कंपटीशन वाले जैसे कि Bhubaneswar zone, Guwahati zone, Jabalpur zone, उसके बाद रांची जोन, उसके बाद हुबली जोन, उसके बाद आप सभी देख सकते हैं कि Secunderabad zone, Mumbai zone, Chennai zone, Ahmedabad zone, Kolkata zone, ये सभी जोन का Cut Off आप लोगों को अन्य जोन के मुकाबले कम ही देखने को मिलेगा। तो आप लोग 2018 के सभी जोन का फिजिकल के लिए Cut Off जरूर देख लीजिएगा कि 2018 में जोन वाइज फिजिकल के लिए Cut Off कितना गया था। इस वीडियो का लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां से डायरेक्ट आप इस वीडियो को देख सकते हैं। तो चलिए आज का वीडियो समाप्त करते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब तथा वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करते हैं। आज का वीडियो समाप्त करते हैं। वीडियो देखने के लिए आप लोग का धन्यवाद।